हम सूरज के रहते चलते हैं तो बात अलग है अंधरे में चलने से पहले हमें सूचना पढ़ता है कि हमारे साथ बैटर रख ले या क्या रख ले उसी प्रकार आप अंधरे में रहते हुए चल रहे हैं तो आपके पास यंत्र है यंत्र को चलने के लिए बात कह रहा हूं नहीं यंत्र नहीं है और आप अंधरे में चल रहे हैं बैटरी नहीं है तो आप लीचे गिर जाओ के थोगा लगेगा टकर लगेगी आप इस बात का यार रखे, यंत्र एक वह उजाला है, जो आप अंधरे में चलने की पिक्षमता रखता है, उजाले में तो सभी लोग चल सकते हैं, यंत्र ओक्षमता है, साधना ओक्षमता है, तुम्हें अंधरे में भी संकटों में भी आगे लेके चलेगी, इसलिए इसलिए आपको दिक्षा देनी, आप इस बात को समझा करो कि मैंने किसलिए आपको इस आतना की दिक्षा हैं दी, अब गल्तियां तो हुई, गल्तियां तो हमें किया, स्वामी निख्रेव श्राण जी ने तो जैसे आप आप आड़ के उपर से कूदने को कहा, अगर मैं इसलिए कभी नहीं करोगे, क्यों, कि आप उसके प्रति आपका समझभणी ने, उसके बारे में आप सोचने का विदान ही नहीं, कि गुरू क्या देता हैं, और हम क्या ले रहे हैं, क्या हम लेने के अधिकारी है, या नहीं है आपकी नहीं, फिर भी इतना होने पर भी, मैं मदूश्रवानिय की, फिर भी गुरू उसके ओपर प्रतिक्ष होकर उन्होंने कृपा की, मैं भी चाहता हूं कि आपके जेवल में साथना पूर्न हुई हो या ना हुई हो, आपने गल्कियां की हो, ना की हो, लेकिन ऐसा कुछ हो, जिससे स्वामी निकलिश्वान या आपक आपके साथ घर पर घर तक चले, और आपके घर में जो भी इंतर की सामगली स्थाफित हो, उसमें उस साथना कफल आपको मिले, आप उस साथना को प्राप्त करें, हम लोग, हम पहले लिगे लोगों को एक दर्शमावित्या सिद्ध करने के लिए, अगर वसिष्ट महर्शन कि अधमी को हजार वर्श लगते हैं, हम हम एक बार करते हैं को हम खतते हैं, हम यह कुझ्थी महयां गर कुद दृष्टी में अगर मन को विशारों से भण रह हुआ है, हम इसको सुद्ध करके कवाण करते हैं तो हमारी भो जिष्टित महमें साथना का सफल भी गर, जैसा स्रीकृष्ण भवान उस कुरुक्षेत्र के युद्ध में खड़े हुए थे और जब अर्जुन बार-बार कह रहा था कि मैं युद्ध नहीं करूंगा युद्ध करने से मेरे रोगों का सभी रोगों का नाश होगा और ऐसा राजम प्राप्त करके क्या करना है वो उसकी क्र को बोलती चला जा रहा था कृष्ण सुन रहे थे कृष्ण सुन रहे थे कृष्ण सुन रहे थे कृष्ण उनको जवाब देने की भी बात कर रहे थे कृष्ण को जब युद्ध में आने के बाद जब कि उसको सभी को मारना है सभी को करना इसका सब पता चलने के बाद भी कि अर्जुन अपने अस्त्रशतर छोड़ कर रत्य नीचे खड़े बैटटर आंखों से अस्त्रशतर आगता है कि मैं साधना नहीं करूंगा, मैं युद्धा नहीं करूंगा, मेरी रक्षा करो, कृष्ण मुझे अईसा राज्य नहीं चाहिए, कृष्ण एक बार विचार करत तो उन्हें पताचरा कि शकुनी, द्रोणाचारिय, भीष्ण, ऐसे जिसे लवत्यों को पता था, अर्जुन ही ऐसा विक्तित है, जो कवरवं को हरा सकतका ये युद्ध को दे सकता है, इसके अधार कृष्ण है, तो उन्होंने रात में ही ऐसे ही, आपको बताए, महारथी थे, लोणाचारिय थे, भीष्म थे, प्रफाचारिय थे, अर्षवत्थामा थे, और उनके साथ साथ, सारे बड़े बड़े लोग शकुनी था, जो कुटे ही नहीं देखने था, उन्हें कहा कि अगर अर्जुन को एक को हम रोकते हैं, तो इद्ध रूप जाएगा तात में बगलामुखी साथना संपन्न प्रवाई गई, और सुभे युद्ध में आते हैं, इसे भी लोगों को देखकर, उसकी बुद्धी स्थंबित हो गई, अर्जन की बुद्धी स्थंबित हो गई, और अर्जन कहने लगा कि मैं युद्ध नहीं करूंगा, बार-बार क्रिशन समझा रहेते हैं नहीं हुआ, जब क्रिशन ने अपने दिवी दृष्टी से देखा, कि अर्जन आइसा क्यों कर रहा है युद्ध में आने के बाद, तब नहीं लगा कि बगलामुखी का प्रयू हुआ है, और स्रीक्रिशन भगवान ने फिर उसी कारी को अपने प ज्यान से स्थम्वित वीकी से बाहर आजाये और उसने उनको दिख्षा प्रदान की, जिवी दृष्टी जैसे प्रदान की और उनने अपना विश्वरू रूप बताया, और तहा कि इस विश्व में करता करवाने वाला सब कुछ महीं ही हूँ, सब कुछ महीं ही हूँ, अर अर्जन को समझा रहे हैं, और अर्जन ने जब ये बात देखी, कि सारा विश्व कृष्व में समाईत है, वो अपना विश्वरू रूप बदाये हैं, तो अर्जन की वह दृष्टी जो स्थम्वित हो गई थी, कहा, कि नहीं प्रभू, मैं आप जो कहेंगे वो करूँगा और उने का कृष्णन मंदे जगद गुरू, मैं कृष्णन रूपी जगद गुरू को नमस्कार करता हूँ, वो जो कहेंगा मैं करूँगा, इसलिए शिश्व की बदीश जब स्थम्वित हो जाती है, उसको गुरू को विश्वरू धरन करना पड़ता है, और उसको समझान में आजे दिन से उठके वर्षा को होगी, अगर उन महान भाओं में जिनने तपस्या के जितने भी रुशी होए, राक्षस होए, जो भी तपस्या के हैं, आपने सभी को देखा है, इंद्र भगवान ने उनकी तपस्या में विखन डाले हैं, वर्षा के रूप में, तूफ साधना जब कर रहे हो, स्वामी निख्रेश्वाण जी जैसे गुरू है, और उनका मंतर का जाप कर रहे हो, तो निश्चित रूप से सभी को इरश्या होगी यह होगी, यह ग्रुस्त रहे कर साधना कर रहे हैं, इनमें विखन डालो, और वो लोग परसा करेंगी, कि आप उ गल्दियां जरूर हुई। जिस तरह होना चाहिएं, हम जिस तरह साधना करनी चाहें, हम नहीं करें, और आशा करते हैं कि हमएं इस साधना में सensive अपनों मिले। तो हमें भी गुरूजी का व कृष्वरू रहे हमारे गल्दियों को क्श्वश्रमा करें, हम जैसे गुरू कि आपने गलतिया नहीं की है मैं स्रेम कहता हूँ तो आपको कुछ करना नहीं है आपने बीश से उठे साथना ठीक तरी से कीडि नहीं कीडिये आये आपकी मर्जे लेकिन भागिदार मैं भी हूँ और साथना करने में जो गलतियां हुई उसका भाग आप में भी है, हम इस भाग से हट कर, हम तो चाहते हैं कि हमें फल मिले, हम जो जो साथनाय किये हैं, उसका फल हमें मिले, सभी की इच्छा होती है, साथना का फल मिले, जो हजारों वर्षों में साथना सफल नहीं हुई, वो एक घंटे में, ग्रहन काल में, अगर ह भी हो सकता है। मैं आज गुरु पुरु निमा के दिन मदूर्श्रवा को जो परमपुजे सद्गूर देव जी ने मंत्र देकर उसको दिव्यारन के नाम से दिव्यारश्म की स्थाफना की थी। वह मंत्र जो चाना की को उनके गुरु ने दी थी। जिसे गलतियों का प्राइश्चित्य करना पड़ा। आइसे ही मंत्र जब को हम स्वामी निख्रेश्वान जो कि शेड़ों परत्तना करते हुए अगर करते हैं। तो मैं कहता हूँ कि तुम्हारे गलतियों का पश्चाताफ होगा तुमने जो गलतियां की है। गुरु को किसी वरकार से क्रोज आले की बात किसी ने भी की हो। गुरु रुष्ट हो गया है तो सारा संसार रुष्ट हो गया देवता भी उसको मना नहीं सिकते। लेकिन गुरु की प्रसंदता के लिए हमें कुछ कारी करना है, मैं चाहता हूँ कि आपके साथ कुछ ने कुछ हो, तो उस प्रसंदता के लिए आपको मैं कहता हूँ कभी, आरे मता हो यार थोड़ी देर बैटो, थोड़ी देर लुक जाओ, लेकिन आप नहीं सुनते, कुछ if you sayest specializing with telah झाया झाल कर आपके नमस्कार करें, गुरु भे गया हैं तो तुम्हे के लिए बुरालगता है, लेकिन तुम्हें बुरा लगता है, लेकिन गया को मैं बार-बार कह रहा था तुमने बहुत कुछ किया होगा, लेकिन एक आग्या है, और आग्या का पार्ण करना तुम्हारा करते हुए, ये छोटी सी गल्ती भी गुरु का रुष्ट होना भी गल्ती हो सकती है, इसलिए आप इन सभी चीज़ों को करते हुए, गुरु जी का अभिशेक करते समय, गुर उन चीज़ों को सुधारना चाहिए, हमें अने जवन में एक विद्वत्त होनी चाहिए और आज हम परमपुजे स्द्गुर्देव स्वामी निख्रेशान जी की कृपा से गुरुपुर्णी मा कर रहे हैं और ये स्वामी निख्रीन जी की गुरुपुर्णी मा है दक्तर नाडन स्रीमानी परमपुझे सद्गुर्देव जी माता भगवती के गुरुपुर्णी मा हैं हम सब उनके सेवक हैं उनके शिश्य हैं और उनके कृपा के अभीनाशी हैं उनके कृपा हमें बार बार मिले यह हम इच्छा चाहते हैं हम चाहते हैं कि ऐसा हो इसलिए मैं आपसे कहता हूँ कि ऐसी गल्कियां आपके जीवन में हुई हैं तो एक जो विशिस्ट मंत्र मदुस्रवा को परमपुझे सद्गुर्देव जी ने देकर कहा था कि तेरी गल्कियों को ख्षमा करते हुए उनको दिव्यानद नाम का नाम देकर अपने आत्मे शिशे के रूप में लेकर दिव्यानद की दिव्याश्रम को परमपुझे सद्गुर्देव जी ने छे एकड़फे स्थापना किये वह भी पहार पर और वहां आज में दिव्यानद संचालित कर रहा है तो कितना खुर्पा पात्र हुआ होगा जिसने अपने गल्टियों को गल्टियों के खुषमा चाहतर गुर्वी से अपने गल्टियों को कहता हूं कि तुम गुरु पुरु निमा के दिन आए लेकिन हम बाते बनाते हैं मैं बार बार कहता हूं तुम्हें दो बार ही बुला कारण हो कर दें कुछ नींगुछ आफिस था भास निकाल या ली बच्ची बीमार था बूखार था पुखार था आपके करन आपको है लेकिन इन कारण हो के बश्क्राइब कार निमा चुड़ी जागी कुछ निके गुबहुत झार गुण हे US दिन, एक लाग ओज और जीर कर स तो बस都 को क्या के वह गुरु चर्डा में आया हुआ है यहां GORु जी में दीखते हैं कि विल आको आना है बात में तो गुरु जी संभध लेते हैं कृतिवान मनशेष message दो हमान मनस्वण तो आज कम उस दिवयान के आयू कोई साल, 1500 साल हो गी ऐसा विक्ति तो आज भी आशन चला रहा है तो एक सामान्य शिश्य को लेकर भी उन्होंने उतनी बड़ी दिक्षा देकर को महान बनाया है जो दश्वान ज्याहूं के पार गुरु के खुर्पा से होकर आज दिव्यान दिव्याशन को चला रहा है ऐसे ख्रमत आप में भी हो ऐसी शंक्ति आप में भी हो इसलिए मैं कहता हूँ कि वह निख्लेश्वान जी का जब जो आपने गुरु जी ने माज़ू स्रवा को दिया था वो आपको मैं आज देकर खुरुतार करना चाहता हूँ कि आपको जीवन में गल्कियां हो गई हो तो हो ने दो जो हुई हुआ लेकिन आज आप निखर्श्वान जी की कृपा प्राप्त कर करके ही जाएगे और अपने साथ लेकि जाएगे अपने साथना की सफतना आपके साथ वह जाएएंगे मैं आपको अशिरवात देता हूँ कि जिसंगल्कियों को आप फिर दोहराना नहीं चाहते वो दोहराएं नहीं और स्वामिन इकलेशान जी का मंत्र करते हुए आप यहां से उस साथनाओं को जो साथना आज आपने तीन दिनों में की है उन साथनाओं को लेकर निकलेशान जी की कृपा लेकर आप आगे बढ़ेंगे ऐसी ही साथना अभी मैं आपको देकर आप सभी को रवाना कर देता हूँ शमापन का दिवस है मुझे भी दुख है कि आप सभी लोग बहुत दूर से आए अपने काम दंदों को छोड़ कर आए अपने परिवार जनों को छोड़ कर आए आप आपके सभी चीजों को त्यार कर आप यहां आये हैं तो मेरा करते वे बनता है कि आपको खाली हाथना भी आपके गल्तियों को क्षमा करों आपके गल्तियों को क्षमा करते वे आपको उन साधनाओं का फल देकर भेजों और स्वामीन ख्रेशान से प्रत्तना करों कि प्रभू हम सब पर आपकी कृपा दुस्ती बने रहे हम ऐसे ही साधनाओं में आये साधनाय करते रहें और साधन कर दो